हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम कुछ इस तरीके से फटे हुए दुपट्टे को करेंगे ठीक। तो इस तरीके से स्पून के दुपट्टे होते हैं जो काफ़ी हर किसी के पास ही होते हैं और अक्सर फट जाते हैं। तो इसको इसके साथ की मैचिंग हमने रील ली है। तो कुछ इस तरीके से सुई में हमने जो बारीक सुई होती है उसमें धागा डाला है और इस तरीके से इसमें जो फैब्रिक ग्लू होती है इसकी हेल्प से हम इसके रफू करेंगे। तो सबसे पहले हमने कुछ इस तरीके से इसको अच्छे से जहाँ से इसकी सिलाई कर लेनी है, जहाँ से इसको टांके लगा लेनी है आपको, जहाँ से फटा है बिल्कुल मैचिंग ही आप इसमें धागा ले सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो जहाँ से ज़्यादा फटा हुआ है इसको यहाँ से ज़्यादा हमने इसे खींचेंगे नहीं धागे को, बिल्कुल ही आसान तरीके से इसको करेंगे इस तरीके से। जब तक मैं इसकी सिलाई कर रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक शेयर एंड कमेंट करके हमें बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। तो कुछ इस तरीके से आपको इसको सिलाई कर लेना है। सिलाई इसे बहुत ही अच्छे तरीके से करनी है आपको, ताकि आपका जो कपड़ा है वो निकले ना। तो जहाँ से सिलाई मैंने कुछ इस तरीके से कर ली है, इसको जहाँ से करने के बाद में अब हम इसके ऊपर गांठ लगा देंगे एक कुछ इस तरीके से। मैंने सिंगल ही धागा डाला है, आप चाहे तो धागे को डबल करके भी डाल सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से मैंने जो एक्स्ट्रा धागा है उसकी कटिंग कर ली है और जो इसके ऊपर भी जो आपको धागे दिखाई दे रहे हैं उसको आप कटिंग कर सकते हैं। जहाँ से इसकी कटिंग करने के बाद में अब आपको जो फैब्रिक ग्लू है इसको लेना है। तो इसको कुछ इस तरीके से आपको नीचे चाहे तो कोई आप मोमी कागज़ का लिफाफा भी रख सकते हैं, कोई एक्स्ट्रा कपड़ा ना रखें इसके नीचे। तो चाहे आप टेबल के ऊपर रख कर ही इसको लगा सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आपको इसे अच्छे से हाथ से इसको बीच में से इसके प्रेस करना है। तो आप और भी इसमें ग्लू लगा सकते हैं जहाँ से इसको सिलाई करने के बाद में ही आप इसे लगाना, जहाँ से आप सिलाई की है उसके ऊपर इसको लगा देना, ताकि जहाँ से आपका जो धागा है वो बिल्कुल ही निकले ना दोबारा और धागा भी आपका इसके बीच में ही चिपक जाएगा साथ में। तो आपको इसको क्या करना है, जहाँ से तो आपकी जो दुपट्टा है कभी नहीं फटेगा। तो इस तरीके से आप इसे देख सकते हैं कि कितना आसानी से और जहाँ से हार्ड हो जाएगा इसके, और इसमें वाइट भी नहीं दिखेगा क्योंकि इसके साथ ही मैचिंग बन जाएगा ये। तो इसका कलर भी नहीं दिखाई देगा। उसको आप पाँच मिनट सूखने के लिए रख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपका दुपट्टा पहले से ज़्यादा कितना अच्छा बन चुका है। सो मैं।